Dear student, good morning. Today we are discussing about new one lecture. In this lecture we are discussing about the introduction of microbiology. तो सबसे पहले हम देखते हैं कि माइक्रोबायोलॉजी की परिभाषा क्या है, विज्ञान की कौन सी शाखा है, किस प्रकार के जीव इसके अंतर्गत आते हैं, किन किन जीवों का इसमें अध्ययन किया जाता है, इसकी शाखाएँ क्या होती है, इसके अलावा इसमें जो जीव जंतु आते हैं उनके आकार, आकृति, संरचना क्या क्या होती है, उन सभी के बारे में हम अध्ययन करेंगे। माइक्रोबायोलॉजी शब्द जो है वो ग्रीक भाषा का शब्द है और ये तीन शब्दों से मिलकर बना हुआ है, माइक्रोस, बायोस और लोगोस। माइक्रोज मीन्स स्मॉल, बहुत ही सूक्ष्म, बहुत ही छोटा। बायोस यानी जीव जंतु, जीवन। लोगोस यानी स्टडी करना। तो इस प्रकार हम इसको कैसे परिभाषित कर सकते हैं कि ऐसे जीव जिनको हम बिना माइक्रोस्कोप के नहीं देख सकते या बहुत ही सूक्ष्म जीव जिनको हम नग्न आँखों से नहीं देख सकते हैं, उनका अध्ययन करना माइक्रोबायोलॉजी कहलाता है। यानी सूक्ष्म जीवों का या माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिजम्स की स्टडीज़ माइक्रोबायोलॉजी कहलाती है। ये जीव नग्न आँखों से नहीं देख सकते हम इनको। इनको देखने के लिए हमें माइक्रोस्कोप की आवश्यकता होती है, मैग्नीफाइंग लेंस की आवश्यकता होती है, उन्हीं की सहायता से हम इनको स्टैंड करके देख सकते हैं। ये यूनिसेलुलर, मल्टीसेलुलर या एसेलुलर प्रकार के जीव हो सकते हैं। अब आता है what is a microbes, यानी कि माइक्रोब्स क्या होते हैं। The word microbes या micro organism is used to describe an organism that is so small, यानी ऐसे जीव जो बहुत ही छोटे होते हैं, that can not be seen, जिनको हम नहीं देख सकते, without the use of a microscope. यानी कि सूक्ष्म जीव क्या हो गए, ऐसे जीव जिनको हम बिना सूक्ष्मदर्शी के या बिना माइक्रोस्कोप के नहीं देख सकते हैं, वो सभी जीव सूक्ष्म जीव कहलाते हैं। Microbiology is a large discipline which has a great impact on other areas of biology and general human welfare.
Our world is populated by invisible creature, यानी कि बहुत सारे इनविजिबल जीव जंतु पाए जाते हैं और वो बहुत ही सूक्ष्म होते हैं, जिनको हम नग्न आँखों से, यानी कि too small to be seen with the unaided eyes, यानी बिना किसी भी यंत्र या उपकरण की सहायता से या मैग्नीफाइंग लेंस की सहायता से हम उनको नहीं देख सकते। These life forms the microbes और micro organism may be seen only only by magnifying their image with a microscope, यानी कि हम उनको, उनकी इमेज को सिर्फ मैग्नीफाइंग लेंस या माइक्रोस्कोप की सहायता से ही उनको हम देख सकते हैं। अब बात आती है कि the size and cell type of microbes क्या हो सकती है। Most of the bacteria, protozoa and fungi are single celled micro organism and even the multi celled microbe do not have a great range of the cell type. इनमें किसी प्रकार की सेल, विशेष प्रकार की संरचना नहीं होती है। Viruses are not even cells, जबकि वायरस है वो किसी प्रकार की सेल होती नहीं है, उसमें जस्ट एक जेनेटिक मटेरियल उसमें होता है और वो genetic material surrounded by a protein coat and the incapable of independent existence. Approximate range of the size of the various types of microbes, जैसे कि जितने भी माइक्रोब्स होते हैं उनको आकार आकृति मापने के लिए डायमीटर वर्ड हम यूज लेते हैं। तो डायमीटर जो है उसको मापने के लिए हम माइक्रोमीटर में मेजर करते हैं। ए सेलुलर या कोई भी बैक्टीरिया है तो बैक्टीरियल साइज जो रहती है वो 0.1 से लेकर के 10 माइक्रोमीटर तक की होती है। प्रोकैरियोटिक फंजाई होती है वो 2 माइक्रोमीटर से 1 मीटर से नीचे या उससे भी कम होती है। यूकैरियोटिक कोई भी प्रोटोजोन्स है वो 2 से लेकर के 1000 माइक्रोमीटर होंगे। उस एल्गल सेल जैसे साइनोबैक्टीरिया आते हैं वो 1 माइक्रोमीटर या फ्यू माइक्रोमीटर्स रेंज में हो सकते हैं। Micro organisms are dominant life forms on earth, are found in almost every conceivable environment. Omnipresent होते हैं ये पृथ्वी का या जहाँ पर बायोस्फीयर है, बायोस्फीयर का ऐसा कोई भाग नहीं है जहाँ पर सूक्ष्म जीव नहीं पाए जाते हैं। ये जो सूक्ष्म जीव होते हैं बायोस्फीयर में किसी न किसी लाइफ फॉर्म में हंड्रेड परसेंट पाए जाते हैं।
And are essential to sustaining life on this planet. There are five basic groups of microorganism. यानी कि हम किनको माइक्रोब्स कह सकते हैं, वो पर्टिकुलरली फाइव ग्रुप्स हैं जिनको हम माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के अंदर डिफाइन कर सकते हैं। मेजर कैटेगरीज में हम उनको रख सकते हैं। तो फर्स्ट आता है बैक्टीरिया। तो बैक्टीरिया are typically unicellular. Unicellular का मतलब हुआ सिंगल सेल का बना हुआ है, एक कोशिका का बना हुआ है। माइक्रोस्कोपिक होते हैं, प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं और रिप्रोड्यूस बाय बाइनरी फिजन। तो यानी कि बैक्टीरिया यानी जीवाणु ऐसे प्रोकैरियोटिक कोशिका जो केवल सिंगल कोशिका के बने होते हैं और बाइनरी फिजन द्विविखंडन के द्वारा प्रजनन करते हैं, बैक्टीरिया की श्रेणी के अंतर्गत वर्गीकृत किया जा सकता है। तो बैक्टीरिया आपका एक प्रकार का माइक्रोब्स है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है। इसी प्रकार नेक्स्ट आता है फंजाई। फंजाई इसमें इंक्लूड किया जाता है यीस्ट और मोल्ड्स को इंक्लूड किया जाता है। These are typically unicellular microscopic eukaryotic organism होते हैं ये, ठीक है। लेकिन ये यूकैरियोटिक होने के साथ ही खास बात क्या है, ये टाइपिकली यूनिसेलुलर सिंगल कोशिका के बने होते हैं, माइक्रोस्कोपिक होते हैं और रिप्रोड्यूस एसेक्सुअली बाय बडिंग, यानी बडिंग के द्वारा ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं। जबकि moulds are typically filamentous. Moulds जो होते हैं वो फिलामेंटस होते हैं, यूकैरियोटिक फंजाई हैं ये भी, और reproduce by the asexual reproductive spores के द्वारा ये रिप्रोडक्शन करते हैं। नेक्स्ट ग्रुप आता है वायरसेस, यानी वायरसेस को भी हम माइक्रोब्स की श्रेणी में वर्गीकृत करते हैं। तो viruses are the typically sub microscopic acellular, यानी कि without a cell, infectious particle that can only replicate inside a living host cell, यानी कि एक प्रकार के इन्फेक्शियस एजेंट होते हैं जो कि लिविंग कोशिका के अंतर्गत ही ये रिप्रोड्यूस करते हैं, रेप्लिकेट करते हैं। अगर इनको लिविंग सेल्स नहीं मिलती है तो ये रिप्रोड्यूस नहीं करते हैं। The vast majority of viruses possess either DNA और आरएनए बट not both. दोनों एक साथ नहीं होते हैं इनमें जेनेटिक मटेरियल, इनमें से कोई भी एक प्रकार का जेनेटिक मटेरियल इनमें हो सकता है। तो वायरसेस को भी हम माइक्रोब्स की श्रेणी में वर्गीकृत करते हैं। नेक्स्ट आता है protozoa. Protozoa are typically unicellular microscopic eukaryotic organism that lack a cell wall, यानी कि इस टाइप के जो प्रोटोजोअन्स होते हैं उनको भी हम इसके अंतर्गत वर्गीकृत कर सकते हैं।
नेक्स्ट आता है एल्गी। एल्गी मोस्टली जैसे इसकी साइनोबैक्टीरिया है, एनाबिना, नॉस्टॉक, क्लोरेला, क्लेमाइडोमोनास, वॉलबॉक्स, ये स्मॉल टाइप के यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है जो कि फोटोसिंथेसिस करते हैं। उनको भी हम माइक्रोब्स की श्रेणी में डिफाइन करते हैं, मोस्टली जो साइनोबैक्टीरिया होते हैं उनको। अब बताता है कि डिस्कवरी ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म, कि सबसे पहले जो माइक्रोब्स है या जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उनको सबसे पहले किसने खोजा था? तो Antony van Leeuwenhoek is the first person to accurately observe and describe the micro organisms. सबसे पहले सूक्ष्म जीवों का ऑब्जर्वेशन, परीक्षण जो है एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने किया था, क्योंकि सबसे पहले जो माइक्रोस्कोप बनाया था, मैग्नीफाइंग लेंस बनाए थे, वो इन्होंने ही बनाए थे और माइक्रोब्स को इन्होंने डिस्कवर्ड किया और उन्होंने पर्टिकुलर एक नेम दिया एनिमलक्यूल्स। एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक को फाउंडर और फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी कहा जाता है, क्योंकि सर्वप्रथम इसी ने ही सूक्ष्म जीवों का परीक्षण किया, माइक्रोबायोलॉजी की नींव रखी, माइक्रोस्कोप को डिस्कवर किया, बनाया। तो इसलिए फाउंडर या father of microbiology Antony van Leeuwenhoek को कहा जाता है।